हेलो फ्रेंट्स आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल इंडिया स्टडी लर्ण में दोस्तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा यूपी एसकॉलर्शिप के बारे में दोस्तो अगर आपने यूपी एसकॉलर्शिप ला फॉर्म भरा है जी हाँ दोस्तो कुल कितने आवेदन आये हैं तो दोस्तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को सुरू से लेके अन तक जरूर देखिए साथी साथ दोस्तो अगर आप हमारे चैनल पे नए आये हूँ तो प्लीज नीचे दिये हुए रेड कलर वाले बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्काइब कर लिजे और बेल वाले आकन के घंटे को भी बजा दीजे तो चलिए दोस्तो फटाफट स्टार्ट करते हैं तो सिंपली दोस्तो हम आ गए हैं उनकी ओफिसल वेबसाइट पे एस्कॉलर सिप यूपी डॉट एन इसी डॉट इन ठीक है 2019 से 2020 देखपारे यह एड किया इसमें देख एक सारि जानकारी जिसमें दी गई आप को यहां देखे सेसन 2019 से 2020 इसमें देखिए सबसे पहला जो आता है पोस्ट मै ours दोस्तो जो मैत्रिक होती है इंटर और 12th लेवल वालों के लिए और मैट्रिक लेवल वालों तो इतने यहाँ पर देख पारे हैं दोस्तो 14,49,627 जो की रेजिस्टेशन इतने सारे किये गए हैं जिनमें सब्मिट जो किये हैं 14,61,113 फाइनल सब्मिट हुआ है तो दोस्तो इतने सारे जो कुछ गैपिंग जो यह दोस्तो छुट जाते हैं कि ने कि इस वज़े से ऐसा होता है और जोस्तो फॉर्वर्ड की बात करें तो देखिए इतने सारे जो है फॉर्वर्ड भी कर दिया गया है 34,62,735 जो है फॉर्म जो है सभी कॉलेजों से फॉर्म फॉर्वर्ड हो चुका है देन उसके बाद आप पोस्ट मेटर की बात करें ते यहां पे देखिए इतने सारे जो है मैंसन किये गए इन्में भी देखिए फॉर्वर्ड कर दिया गया है टोटल की बात करें देखिए टोटल आवेधन जो की दोस्तो इतने आये हैं उनके बाद दोस्तो बात करेंगे जिनमें की फाइनल सब्मिट जिन्होंने किया है उनका इतना आया है नवासी लाख सलतावन हजार साथ सो चौन सट जो की दोस्तो इतने सारे का जो है फाइनल सब्मिट हो पाया है जिनका में देन दोस्तों इतने सारे चीज़ दिये हूए और सभी कॉलेज यहां देखिए सारा मेंसन कर दिया गया है 47,998,896 जो कि बहुत जल्द आप लोगों को जितने भी रासी मिलती है छात विर्थी के अंदर वो आपको बहुत जल्द बैंक अकाउंट में आपको मिल जाएंगे तो दोस्तों ये थी एक छोटी सी इंफोर्मेशन, I hope ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा थोड़ी बहुत भी अच्छे लगी तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजेगा साथ जाथ अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईए तो दोस्तों मिलते फिर अगले कोई नई इंफोर्मेशन के साथ तब तक के लिए जैहिन वंदे मातरम